नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग चर्चा करने वाले हैं pakke paga hornbill festival के बारे में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और सरकारी नौकरी से रिलेटेड अपडेटेड क्वेश्चंस पाना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करके रखें ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना कर जाए। दोस्तों, पहले क्वेश्चन आता था hornbill festival कहाँ मनाया जाता है, जो कि नागालैंड में मनाया जाता है और नागालैंड के अलावा ये त्रिपुरा में भी मनाया जाता है, लेकिन नागालैंड में काफ़ी पॉपुलर है और इसको फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल का नाम से भी जाना जाता है। हो सकता है कि आगे आने वाले एग्जाम्स में आपको भी ये क्वेश्चंस देखने को मिले। चलिए अब बात कर लेते हैं pakke paga hornbill festival के बारे में। Pakke paga hornbill festival arunachal pradesh में मनाया जाता है। इसका उद्देश्य है अच्छे से एनवायरनमेंट और नेचर का प्रिजर्वेशन किया जाए। ये जनवरी 2015 से मनाया जा रहा है और जनवरी 2019 को इसको स्टेट फेस्टिवल का दर्जा दिया गया। इसका इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस पक्के टाइगर रिजर्व और उसके आसपास के जो एरिया है उसमें ग्रोथ, डेवलपमेंट और एम्प्लॉयमेंट देखने को मिल रहा है। हॉर्नबिल को आईयूसीएन ने हाल ही में वल्नरेबल घोषित किया है, जबकि 2018 में ये नियर थ्रेटेंड की कैटेगरी में आता था। तो pakke paga hornbill festival से हॉर्नबिल का परिस्थिति में भी काफ़ी सुधार देखने को मिल रहा है। दोस्तों, arunachal pradesh के पक्के टाइगर रिजर्व में रहने वाले नीसी ट्राइब है, उनके हर हॉर्नबिल के प्रति जो नज़रिया है वो सबके सामने लाने का ये एक प्रयास है। टाइगर रिजर्व के आसपास हंटिंग और पोचिंग का एक कल्चर था, क्योंकि फेस्टिवल से ऑल्टरनेटिव इनकम का एक इंतजाम हो रहा है तो वो लोग हंटिंग से हंटिंग पे रिलाई करना कम कर रहे हैं और एनवायरनमेंट और नेचर का कंजर्वेशन भी हो रहा है। ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा जी जो कि गवर्नर है वो pakke paga hornbill festival का इनॉग्रेशन करते हुए, और सीएम जो है वो पेमा खांडू जी है जो जुलाई 2016 से वहाँ का सीएम है, जो कि बीजेपी पार्टी से बिलोंग करते हैं। दोस्तों, अभी जान लेते हैं arunachal pradesh से इंटरेस्टिंग क्या-क्या क्वेश्चन पूछा जाता है। चलिए, 1954 में नेफा का फॉर्मेशन हुआ। नेफा मतलब नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी, जो कि एक यूनियन टेरिटरी था। 1972 में arunachal pradesh नाम रखा गया।
और 20 फरवरी 1987 को arunachal pradesh स्टेट का फॉर्मेशन हुआ। इसका कैपिटल जो है वो ईटानगर है। दोस्तों, कुछ स्टूडेंट का कहना है कि सर ईटानगर जो है ये हम लोग भूल जाते हैं या कंफ्यूज हो जाते हैं एग्ज़ाम हॉल में जाके, तो कैसे याद रखें? तो जो भूल जाते हैं उनके लिए देखिए, ये अरुण ने आंचल को छेड़ा, तो आंचल ने क्या किया, ईटानगर से ईटा उठा के मारा। हो गया ना arunachal pradesh ईटानगर। चलिए अब आगे देखते हैं। दोस्तों, स्टेट बर्ड जो है ये ऑब्वियसली हॉर्नबिल ही होगा और arunachal pradesh जो है ये largest of the seven sisters है। मतलब ये जो सात स्टेट्स है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड और arunachal pradesh, इसको सेवन सिस्टर या सात बहन कहा जाता है। तो ये सेवन सिस्टर्स में से arunachal pradesh एरिया में सबसे बड़ा है। नामदफा जो नेशनल पार्क है इसको 1983 में नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया। और arunachal pradesh में ब्रह्मपुत्रा जो रिवर है उसको सियांग के नाम से जाना जाता है। दोस्तों, आउटर हिमालय जो है उसको मिसमी हिल के नाम से जाना जाता है। तो मिसमी ट्राइब कहाँ पे पाया जाएगा? वो भी arunachal pradesh में ही पाया जाएगा। तवांग मोनास्ट्री जो है वो इंडिया का सबसे लार्जेस्ट मोनास्ट्री है। 2019 का फॉरेस्ट रिपोर्ट देख लेते हैं। फॉरेस्ट कवर arunachal pradesh में 79.63% है। सबसे ज़्यादा जो लॉस हुआ है फॉरेस्ट एरिया में उसमें से मणिपुर के बाद arunachal pradesh का नाम आता है। सबसे हाईएस्ट परसेंटेज जो है फॉरेस्ट का वो मिजोरम के बाद ही arunachal pradesh का नाम आता है और मेघालय, मणिपुर और नागालैंड उनके बाद आता है। और लार्जेस्ट एरिया अगर कहा जाए फॉरेस्ट के तो मध्य प्रदेश के बाद arunachal pradesh का फिर से नाम आता है और छत्तीसगढ़, उड़ीसा और महाराष्ट्र उसके बाद आता है। इंडिया में टोटल फॉरेस्ट कवर कितना है? 21.67%। इंडिया में फॉरेस्ट और ट्री का जो कवर है वो कितना है? वो 24.56% है। फॉरेस्ट कवर को कितना करने का टारगेट लिया गया इंडिया में? वो 33% करने का टारगेट लिया गया। इतना ज़्यादा मतलब वैरायटी होने का कारण ट्रीज़ का, तो arunachal pradesh के पैराडाइज ऑफ द बोटानिस्ट के नाम से जाना जाता है। गुवाहाटी वाला जो हाई कोर्ट है वही arunachal pradesh का ही केस संभालता है। arunachal pradesh का अपना कोई हाई कोर्ट नहीं है, वहाँ पे एक बेंच बैठता है खाली। अब पॉपुलेशन डेंसिटी जो है वो सेवनटीन, सत्रह, जो कि इंडिया का लोएस्ट है और ऑफिशियल लैंग्वेज है वो इंग्लिश है।
इंटरनेशनल बॉर्डर से क्वेश्चन आता है दोस्तों। arunachal pradesh से देखिए, ये अगर arunachal pradesh है तो भूटान का जो इंटरनेशनल बॉर्डर है, ये ऊपर चाइना है, चाइना का इंटरनेशनल बॉर्डर है और ये म्यांमार का इंटरनेशनल बॉर्डर है। ये तीन टच होता है। क्वेश्चंस कैसे पूछ, पूछा जाता है कि भूटान, चाइना, म्यांमार और नेपाल, इनमें से किसका बॉर्डर arunachal pradesh से नहीं मिलता? तो आंसर हो जाएगा नेपाल। आपको साफ-साफ दिखाई दे रहा है। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए और हम लोगों को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले क्लास पे।